हेलो फैंट्स मैं हूँ विशाल और मेरे चैनल विशाल्स कोकिंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो आज मैं आपके लेकर आया हूँ चोकलेट फज की बहुत ही चोकलेटी और टेस्टी रेसिपी दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे च आपसे छोटा वाला केक्टिन लिया है आप अपने फज के अनुसार कोसा भी केक्टिन ले सकते हैं तोड़ा छोटा या फिर तोड़ा बाड़ा तो इसको हम रिफाइंड वैल से अच्छे से ग्रीज कर देंगे अब इसमें लगा दूंगा मैं बेकिंग पेपर आप चाहें त तो बेकिंग पेपर को हम अच्छे से इस्टिक कर देंगे इसके किनारों को हम इस तरह मोड देंगे अब इसको भी हम रिफाइंड वैल से अच्छे से ग्रीज कर देंगे ताकि जब हम फज बाहर निकाले तो वह ज़्यादा चिपके ना तो मारा केकटी ने फज के लिए रेडी हो जुका है तो अब फज बनाने के लिए गैस को मैंने ओन कर दिया और गैस के प्रियों करके एक पैन को उसपर चड़ा दिया है इसमें डाला है मैंने 1-1 cup कंडेंग मिलक अब इसमें डालूंगा मैं 1 cup ग्रेटेट डार्क compound जो मैंने grate कर लिया है चोटा-चोटा अब इसको मीडियूम पर इसी तरह कुक करेंगे जब कि हमारे जो चोकलेट भी अच्छे से मैल्ट ना हो जाए और मेना जो मिकसर और गाड़ đã हो जाए तो इसी तरह हम इसी मेडियूम फ्लीजी मपर चलाते जाना है और इसे कुक करते जाना है तो दीरी दीरी हमारे चोकलेट मेल्ट होने लग जाएगी तो आप देख सकते हैं दीरे-दीरे हमारी चोकलेट है वह मेल्ट हो रही है तो इसी तरह हमें सारी की सारी चोकलेट को मेल्ट कर लेना है कुप करते हुए तो अब आप देख सकते हैं हमारी जो चोक्लिर थी वह कंप्लेटी मेल्ट हो चुगी हमारा जो मिक्सर वह भी तोड़ा गाड़ा हो चुका है अब इसमें डालूगा मैं लगबग तीन टेबल स्पून के करीब काजू जो मैंने चोटे-चोटे कार्ट लिए हैं और दो टेबल लिए इसी तरह हम इसे मीडियम फ्लिम पर कुक होने देंगे और फिर को करते रहें तो यह नीचे से चेपक जाएगा और जल जाएगा तो मारा जो फज का बैटर या मिक्सर वह बनकर तयार हो चुका है अब इसको हम ट्रांसफर कर देंगे उसी केक्टिन में जो हमने रैड ट्रांसफर कर देंगी तो हमने सारा मिक्सर को ट्रांसफर कर दिया है अब इसको हम इसी तरह छोड़ देंगे लागवग दो से तीन गंटे के लिए और इसको में रेफिजरेट कर लिया था लागवग एक घंटे के लिए था हमारा चोकलेट फज वह रेडी हो चुका है है अब इसको हम सावधाने से बाहर निकल लेंगे तो अब इसका जो बेकिंग पेपर चिपका हुआ इसको हम अलग कर लेंगे चादो तरफ से चौकलेट फज से हम बेकिंग पेपर को अलग कर देंगे तो बेकिंग पेपर को मैंने चौकलेट फज से अलग कर दिया है अब इसको मैं कट करूंगा तो इसके मैं नो पीसेस कट करूंगा आप चाहिए तो इसके थोड़े चोटे या फिर थोड़े और बड़े इसके पीसेस कट कर सकते हैं अपने मन के ने उसार तो दोस्तों जब आप इसे काटेंगे तो इसमें काटने में आपको थोड़ी सी दिक्कत आएगी लेकिन जब आप इसे खाएंगे तो एक ताम मुह में घुलनी चाहिए से लगेगा बहुत ही टेस्टी लगेगा तो अब इसके ऊपर मैं डस्ट कर दूंगा था चोकलेट पौडर ध्यान रहे दोस्तों जिए चोकलेट पौडर कोक पौडर नहीं है यह वह वाला चोकलेट पौडर है जो हम कोफी में उप्से यूजक करते हैं तो कोकर पौडर आप ना डाले वह कड़वा होता है तो दोस्तो हमारा चोक्लेट फज हो रेडी हो चुका है तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो रेशीपी पसंद आई हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें